नमस्कार दोस्तों, भारत में business करना पहले के मुकाबले अब ज़्यादा आसान होता जा रहा है। वर्ल्ड बैंक के ease of doing business index में भारत अभी सेवेंटी सेवेंथ रैंक पर है और fifty seventh most innovative country है। Modi Sarkar का लक्ष्य भारत को ईज़ ऑफ डूइंग business में टॉप फिफ्टी में लाना और भारत में business अपॉर्चुनिटीज़ को बढ़ाना है। इसके लिए मोदी सरकार ने कुछ योजनाएं लॉन्च की हैं जिसका फ़ायदा हमें अपना business स्टार्ट करने में मिल सकता है। पच्चीस सितंबर दो हज़ार चौदह को नरेंद्र मोदी जी ने make in India की नींव रखी। make in India का मुख्य उद्देश्य विदेशी निवेश को अपने देश में ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा देना है, जिसके साथ ही जॉब और business के अपॉर्चुनिटीज़ भी क्रिएट होंगी। Business स्टार्ट करने के लिए आपको इसी बात पर फोकस करना है। आपको ये देखना होगा कि make in India में कौन-कौन से सेक्टर इंक्लूड किए गए हैं और कहां-कहां पर business अपॉर्चुनिटी हो सकती है। इसे ठीक से समझने के लिए हमें कुछ बेसिक्स पर ध्यान देना होगा। make in India का मतलब है मेड इन इंडिया, अर्थात जिन वस्तुओं का निर्माण हमारे ही देश में किया गया हो। अगर मैन्युफैक्चरिंग की शुरुआत हमारे देश में होगी तो उसके साथ-साथ स्किल्ड वर्कर्स की डिमांड बढ़ेगी, लोकल वेंडर्स की डिमांड भी बढ़ेगी। दूसरे भी ऐसे बहुत से काम होते हैं जिसके वजह से जॉब या business अपॉर्चुनिटी क्रिएट होगी। सिंपल सी बात है, जो भी कंपनी यहाँ पर अपना मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाएगी वो हर काम के लिए बाहर से तो वर्कर्स नहीं ले सकती। लोकल स्किल्स को हायर किए बिना उनका काम होगा ही नहीं। make in India की एक ख़ास बात है जो ध्यान देने वाली है। make in India अभियान के तहत मोदी सरकार का टारगेट करीब करीब तीन हज़ार कंपनियों को जोड़ने का है, जिसका मतलब ये हुआ कि हज़ारों की तादाद में कंपनियां भारत में आने वाली हैं और अपने business को यहाँ पर लगाने वाली हैं, और इसी में हमें भी बहुत सारे मौके मिलने वाले हैं। अब देख लेते हैं कि make in India में कौन-कौन से सेक्टर को शामिल किया गया है। दोस्तों, make in India campaign में करीब पच्चीस सेक्टर को रखा गया है, पच्चीस सेक्टर्स। आप सारे सेक्टर्स के नाम स्क्रीन पर देख सकते हैं जो मैंने अभी डिस्प्ले किया हुआ है। आप इसका स्क्रीनशॉट भी रख सकते हैं, आपको आगे के रेफरेंस के लिए बहुत काम आएगी। आप इनमें से किसी भी सेक्टर में अपने स्किल के अनुसार business की शुरुआत कर सकते हैं। आप ऑटोमोबाइल सेक्टर को चूज़ कर सकते हैं, कंपोनेंट बना सकते हैं। कंस्ट्रक्शन सेक्टर में भी अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है। इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम और इलेक्ट्रिकल मशीनरी सेक्टर में भी अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। आजकल का ज़माना फास्ट फूड का है, तो फूड प्रोसेसिंग में भी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है जो साल के बारहों महीने हमेशा चलती रहेगी। और लेदर सेक्टर भी एक ऐसा सेक्टर है जिसमें business के लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। लेदर के मटेरियल्स होते हैं, लेदर के बैग्स होते हैं, यहाँ तक लेदर के कपड़े भी आते हैं। ये सारी चीज़ें हो सकती हैं।
अब जब हमने सिलेक्शन कर लिया और हमारी प्लानिंग चालू हो गई तो नेक्स्ट बात आएगी कि business स्टार्ट करने के लिए फाइनेंस कहाँ से मिलेगा। तो दोस्तों, सोलह जनवरी दो हज़ार सोलह को प्राइम मिनिस्टर जी ने startup India स्कीम की शुरुआत की है, जिसके तहत जो नए स्टार्टअप्स हैं, नए business खुल रहे हैं, ऐसे स्टार्टअप्स को फाइनेंशियल सपोर्ट देने के लिए ढाई हज़ार करोड़ का रिज़र्व रखा गया है। Startup India में रजिस्टर्ड स्टार्टअप्स को तीन साल तक टैक्स बेनिफिट दी गई है, उन्हें तीन साल तक कोई टैक्स नहीं देना होगा। Startup India स्कीम में अपना रजिस्ट्रेशन करके उस योजना का लाभ अपना business स्टार्ट करने में ले सकते हैं। उसके लिए आपको आपके प्रोजेक्ट की पूरी प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनानी होगी और उनके वेबसाइट पर दिए गए निर्देशों के अनुसार उसे सबमिट करना होगा। मैंने दोनों योजनाओं का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। आप दोनों लिंक पर जाइए, सारे डिटेल्स को ध्यान से पढ़िए और जिस भी सेक्टर में आपका इंटरेस्ट हो, आपको जिस भी सेक्टर पर भरोसा हो कि आप उस सेक्टर में अच्छे से अपने business को स्टार्ट कर सकते हैं और उसमें सक्सेस पा सकते हैं, उसके डिटेल्स को निकालिए, उस पर स्टडी करिए, उस पर रिसर्च करिए और उसके बाद ही अपने startup की शुरुआत करिए। मैं भी अपनी शुभकामनाओं के साथ वीडियो को यहीं पर वाइंड अप करता हूँ। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो कैसा लगा, हमारी दी हुई जानकारी कैसी लगी, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए।